ओम शांति। आज दो मई का हम सभी प्यारे बाबा का ईश्वरीय महावाक्य सुनेंगे, ये अव्यक्त इशारा सुनेंगे और सदगुरुवार दिवस की भी बहुत बहुत शुभकामनाएँ आप सभी को। तो प्यारे बाबा आज हमें क्या शिक्षा देते आज के अव्यक्त इशारा में? खुशी के खजाने से संपन्न, खुशनसीब और खुशनुमा बनो। ये तो इस महीने का टॉपिक चलेगा अभी पूरे मई महीने तक। तो बाबा हमें बहुत सुंदर गाइड करते हैं। आपके पास सबसे बड़े ते बड़ा खजाना खुशी का है। इस खुशी के खजाने का दान करते रहो, इस खुशी के खजाने का दान करते रहो। जिसको आप खुशी देंगे वह बार बार आपको धन्यवाद देगा। इसलिए महादानी बन खुशी का खजाना बांटो, रोज किसी न किसी को दान जरूर करो। दान करने से मन की प्रसन्नता व संतुष्टता का अनुभव करेंगे। क्या दान करना है? ज्ञान का दान, गुणों का दान, शक्तियों का दान। बाबा कहते अपने दृष्टि से शक्ति का दान करो, और मुख से बाबा कहते मीठे बोल का दान करो, कर्म से अच्छे कर्म और सुखदायी कर्म का दान करो। इस प्रकार से हम देंगे। केवल खुशी, खुशी विभिन्न प्रकार से दिया जा सकता है। केवल किसी को वस्तु दे करके ही खुशी नहीं दिया जा सकता है। बाबा कहते हैं विभिन्न प्रकार से हम दे सकते हैं खुशी। तो हमें सारा दिन यह अटेंशन रखना है कि हमसे, मुझ आत्मा से हर एक आत्माओं को कुछ ना कुछ मिलना ही चाहिए। चाहे शक्ति मिले, ज्ञान मिले, खुशी मिले, किसी भी ना किसी भी प्रकार से उन्हें सब कुछ मिलना चाहिए। तो ये हमें सारा दिन मनन चिंतन करना है। तो आज का सोमान रहेगा, आज का सोमान रहेगा, मैं खुशी का महादान करने वाली खुशनुमा आत्मा हूँ, या मैं खुशी का महादानी हूँ। मैं ब्राह्मणात्मा किसी न किसी रूप से हर एक को दान करने वाली, हर एक को दान करने वाली हूँ, बार बार देने वाला। बाबा क्या बताएँ कि आप एक बार देंगे तो आपको बार बार देगा। इसलिए हमें संकल्प करना है कि कोई ना कोई रूप से हमें हर एक आत्माओं को अवश्य देना है। रोज़ किसी ना किसी को दान जरूर करना है। दान करने से मन सदा प्रसन्न रहेगा, बाबा बोले। इसलिए हमें पूरा पूरा दान करना है, बाबा से शक्ति वरदान लेना है। बहुत प्यार से, स्नेह से प्यारे बाबा को याद करते हुए हमें आज का ज्ञान मुरली, आज का अव्यक्त इशारा मनन चिंतन करना है। ओम शांति, ओम शांति।